गुड मॉर्निंग स्टूडेंट्स, मैं Suman YouTube channel India old age में आपका स्वागत करती हूँ। आज हम इस वीडियो में पुष्यमित्र शुंग की उपलब्धियों का वर्णन करेंगे। तो देखिएगा, पुष्यमित्र शुंग कौन था, उसकी धार्मिक नीति, उसका साम्राज्य विस्तार, ये सब हमने पहले वाले वीडियो में पढ़ लिया है। तो जो मौर्य साम्राज्य है उसका अंतिम शासक था बृहद्रथ, उसकी हत्या कर देता है पुष्यमित्र शुंग, जो उसका सेनापति होता है, और फिर शुंग वंश की स्थापना होती है। और फिर जो शुंग वंश है उसका सबसे प्रतापी शासक था पुष्यमित्र शुंग। तो उसी के बारे में हम जानकारी प्राप्त करेंगे। और एक महत्वपूर्ण बात यह है कि यदि आप लोगों ने हमारे YouTube channel India old days को सब्सक्राइब नहीं किया तो सब्सक्राइब करें, ताकि आपको इतिहास विषय से संबंधित परीक्षा उपयोगी जानकारी प्राप्त हो सके। और हमारे यूट्यूब चैनल को आप लाइक और शेयर करें, ठीक है। तो चलो पढ़ते हैं पुष्यमित्र शुंग की उपलब्धियाँ। परवर्ती मौर्यों के निर्बल शासन में मगध का प्रशासन तंत्र शिथिल पड़ गया था। ऐसी स्थिति में देश को आंतरिक एवं बाह्य खतरों का डर था। पुष्यमित्र शुंग मौर्य शासक बृहद्रथ का प्रधान सेनापति था। पुष्यमित्र ने अंतिम मौर्य शासक बृहद्रथ की हत्या करके एक सौ चौरासी ईसा पूर्व में शुंग वंश की स्थापना की तथा मगध साम्राज्य पर अपना अधिकार स्थापित किया था। ये तो हुई पुष्यमित्र शुंग की कहानी कि वो था कौन। अब देखते हैं अपन पुष्यमित्र शुंग की उपलब्धियां। पुष्यमित्र एवं विदर्भ युद्ध, पुष्यमित्र एवं यवनों का आक्रमण, पुष्यमित्र का साम्राज्य विस्तार, उसके अश्वमेध यज्ञ और पुष्यमित्र शुंग की धार्मिक नीति, इन सब के बारे में अपन एक एक के बारे में विस्तृत से जानकारी प्राप्त करेंगे। तो देखिएगा, <coughs> सॉरी, पुष्यमित्र शुंग एवं विदर्भ युद्ध। मालविकाग्निमित्रम से पता चलता है कि पुष्यमित्र के समय में विदर्भ, जो आधुनिक बरार है, का प्रांत यज्ञसेन के नेतृत्व में स्वतंत्र हो गया। यह यज्ञसेन बृहद्रथ के सचिव का संबंधी था। यज्ञसेन को शुंगों का शत्रु बताया गया है। पुष्यमित्र शुंग ने बृहद्रथ की हत्या के बाद उसके सचिव को जेल में डाल दिया था तथा पुष्यमित्र ने अपने पुत्र अग्निमित्र को विदिशा का राज्यपाल बना दिया। अग्निमित्र का मित्र माधवसेन था, जो विदर्भ नरेश यज्ञसेन का चचेरा भाई था, परंतु दोनों भाइयों में संबंध अच्छे नहीं थे। जब माधवसेन विदिशा जा रहा था तब माधवसेन को यज्ञसेन के अंतपाल, जो सीमा प्रांत का राज्यपाल था, ने बंदी बना लिया। अग्निमित्र ने यज्ञसेन को अपने मित्र माधवसेन को छोड़ने के लिए कहा। यज्ञसेन ने यह शर्त रखी कि यदि उसका संबंधी मौर्य नरेश का सचिव, जो पाटलिपुत्र की जेल में बंदी है, को छोड़ दे तो वह माधवसेन को मुक्त कर देगा।
इस पर अग्निमित्र ने अपने सेनापति वीरसेन को तुरंत विदर्भ पर आक्रमण करने का आदेश दिया। यज्ञसेन पराजित हुआ और विदर्भ राज्य दो भागों में बंट गया। वर्धा नदी दोनों राज्यों की सीमा मान ली गई। पुष्यमित्र का प्रभाव क्षेत्र नर्मदा नदी के दक्षिण तक विस्तृत हो गया। विदर्भ का युद्ध एक सौ चौरासी ईसा पूर्व में लड़ा गया था। ठीक है, अब अगला आता है पुष्यमित्र एवं यवनों का आक्रमण। तो पुष्यमित्र शुंग के शासनकाल की सबसे महत्वपूर्ण घटना यवनों के भारतीय आक्रमण की है। विभिन्न साक्ष्यों से पता चलता है कि यवन आक्रमणकारी बिना किसी अवरोध के पाटलिपुत्र के निकट आ पहुंचे। इस आक्रमण की चर्चा पतंजलि के महाभाष्य, गार्गी संहिता तथा कालिदास के मालविकाग्निमित्रम नाटक में हुई है। पतंजलि पुष्यमित्र के पुरोहित थे, ठीक है ना। और पतंजलि ने महाभाष्य में उन्होंने लिखा है कि यवनों ने साकेत पर आक्रमण किया। यवनों ने सॉरी यवनों ने माध्यमिका जो चित्तौड़ पर में थी पर आक्रमण किया। गार्गी संहिता में इस आक्रमण का उल्लेख इस प्रकार हुआ है कि दुष्ट विक्रांत यवनों ने साकेत, पंचाल तथा मथुरा को जीता और पाटलिपुत्र तक पहुंच गए। प्रशासन में घोर अव्यवस्था उत्पन्न हो गई थी तथा प्रजा व्याकुल हो गई थी, परंतु उनमें आपस में ही संघर्ष छिड़ गया और वे मध्य प्रदेश में नहीं रुक सके। हम निश्चित तौर पर यह नहीं बता सकते कि यवन आक्रमण का नेता कौन था। यवन आक्रमण का नेता कुछ विद्वान डेमेट्रियस को तो कुछ विद्वान मेनांडर को मानते हैं। तो देखिएगा, पुष्यमित्र शुंग का पुष्यमित्र शुंग का पुरोहित कौन था? वो था पतंजलि। ऐसी बातें कई बार एग्जाम में पूछ लेते हैं, तो ध्यान में रखिएगा। नगेंद्र नाथ घोष के विचार में भारत पर दो आक्रमण हुए थे। प्रथम पुष्यमित्र के शासन के प्रारंभिक दिनों में हुआ, जिसका नेता डेमेट्रियस था। द्वितीय आक्रमण पुष्यमित्र के सॉरी पुष्यमित्र के शासन के अंतिम दिनों में अर्थात पुष्यमित्र की मृत्यु के तुरंत बाद हुआ था, जिसका नेता मिनांडर था। टान महोदय ने एक ही यवन आक्रमण का उल्लेख किया है। टान के अनुसार यवन आक्रमण का नेता डेमेट्रियस था। कैलाश चंद्र ओझा के अनुसार मगध पर डेमेट्रियस अथवा मेनांडर के समय में कोई यवन आक्रमण नहीं हुआ था। एक अन्य मत के अनुसार प्रथम यवन आक्रमण बृहद्रथ के काल में ही हुआ था तथा सेनापति के रूप में ही पुष्यमित्र ने यवनों को परास्त किया था। पुष्यमित्र शुंग का शासन तथा साम्राज्य विस्तार देखिएगा। पुष्यमित्र शुंग प्राचीन मौर्य साम्राज्य के मध्यवर्ती भाग को सुरक्षित रख सकने में विजयी रहा था। उसके साम्राज्य में अयोध्या तथा विदिशा भी शामिल थे। अयोध्या के लेख में पुष्यमित्र का उल्लेख मिलता है। विदिशा में उसका पुत्र अग्निमित्र शासन करता है करता था।
विदिशा में पुष्यमित्र शुंग का बेटा था अग्निमित्र, वह शासन करता था। मालविका अग्निमित्रम के अनुसार विदर्भ का राज्य पुष्यमित्र के अधीन था। दिव्यावदान व तारानाथ के विवरण के अनुसार जालंधर तथा साकल अर्थात सियालकोट पर पुष्यमित्र का अधिकार था। इस प्रकार पुष्यमित्र का साम्राज्य उत्तर में हिमालय से लेकर दक्षिण में बरार तथा पश्चिम में पंजाब से लेकर पूर्व में मगध तक विस्तृत था। पाटलिपुत्र है वो शुंग साम्राज्य की राजधानी थी। पुष्यमित्र शुंग की शासन व्यवस्था के बारे में सही जानकारी प्राप्त नहीं होती है। अनुमान लगाया जाता है कि पुष्यमित्र ने मौर्यों की साम्राज्य व्यवस्था को ही अपनाया था। साम्राज्य के विभिन्न भागों में राजकुमार अथवा राजकुल के संबंधित व्यक्तियों को राज्यपाल नियुक्त करने की परंपरा चलती रही। पुष्यमित्र ने अपने पुत्रों को साम्राज्य के विभिन्न क्षेत्रों में सहशासक नियुक्त कर रखा था। मालविका अग्निमित्रम से पता चलता है कि पुष्यमित्र का पुत्र अग्निमित्र विदिशा का उपराजा था। अयोध्या लेख के अनुसार धनदेव कौशल का राज्यपाल था। वसुमित्र के उदाहरण से स्पष्ट है कि राजकुमार सेना का संचालन करते थे। मालविकाग्निमित्रम में अमात्य परिषद तथा महा महाभाष्य में सभा का उल्लेख हुआ है। यह मौर्यकालीन मंत्रिपरिषद थी। इससे स्पष्ट है कि शासन में सहायता प्रदान करने के लिए मंत्रिपरिषद भी होती थी। मनुस्मृति से शुंग काल के सुविकसित न्याय तथा स्थानीय प्रशासन की भी जानकारी मिलती है। ग्राम है वो प्रशासन की सबसे छोटी इकाई होते थे। ए के नारायण का विचार है कि मध्य भारत की पर यवनों का एक ही आक्रमण हुआ। यह पुष्यमित्र के शासनकाल के अंत में हुआ तथा इसका नेता मेनांडर था। नारायण के अनुसार डेमेट्रियस कभी भी काबुल घाटी के आगे नहीं बढ़ सका। यवनों की पराजय। मालविकाग्निमित्रम के अनुसार भी पुष्यमित्र के यवनों के साथ हुए युद्ध हुए के साथ युद्ध हुए थे और उसके पोते वसुमित्र ने सिंधु नदी के तट पर यवनों को परास्त किया था। जिस सिंधु नदी के तट पर शुंग सेना द्वारा यवनों की पराजय हुई थी वह कौन सी है, इस विषय पर भी इतिहासकारों में मतभेद है। श्री वी ए स्मिथ ने यह प्रतिपादित किया था कि मालविकाग्निमित्रम की सिंधु नदी राजपुताने की सिंध या काली सिंध नदी है और उसी के दक्षिण तट पर वसुमित्र का यवनों के साथ युद्ध हुआ था। पर अब बहुसंख्यक इतिहासकारों का यही विचार है कि सिंधु से पंजाब की प्रसिद्ध सिंध नदी को ही ग्रहण करना चाहिए। यह पर यह निर्विवाद है कि यवनों को परास्त कर मगध साम्राज्य की शक्ति को कायम रखने में पुष्यमित्र शुंग को असाधारण सफलता मिली थी।
अब देखिएगा पुष्यमित्र शुंग के अश्वमेघ यज्ञ। पुष्यमित्र शुंग अपनी उपलब्धियों के फलस्वरूप उत्तरी भारत का एक छत्र सम्राट बन गया था। अपनी प्रभुसत्ता घोषित करने के लिए उसने अश्वमेघ यज्ञ किया था। पतंजलि ने महाभाष्य में बताया है, इह पुष्यमित्रम याजयाम है, अर्थात यहाँ हम पुष्यमित्र के लिए यज्ञ करते हैं। अयोध्या अभिलेख में पुष्यमित्र को दो अश्वमेघ यज्ञों का अनुष्ठान करने वाला अर्थात द्वि द्विर अश्वमेघ यजानी ये द्विर अश्वमेध याजिन है कहा गया है। इससे हम अनुमान लगा सकते हैं कि जब पुष्यमित्र ने अपनी राजधानी पाटलिपुत्र में अपनी स्थिति सुदृढ़ कर ली थी तो उसने प्रथम यज्ञ किया होगा तथा दूसरा यज्ञ उसके शासन के अंत में किया गया होगा। हरिवंश पुराण में कहा गया है कि कलयुग में एक ओद ओदभिज अर्थात नवोदित काश्यप गोत्रीय द्विज सेनानी अश्वमेघ यज्ञ का पुनरुद्धान पुनरुद्धार करेगा। धार्मिक नीति, तो देखिएगा पुष्यमित्र शुंग की धार्मिक नीति। बौद्ध ग्रंथ दिव्यावदान एवं तारानाथ के विवरणों में पुष्यमित्र शुंग को बौद्धों का घोर शत्रु माना गया है। ऐसा भी माना गया है कि पुष्यमित्र शुंग ने स्तूपों और विहारों का नाश किया था। अपने ब्राह्मण पुरोहित की राय पर पुष्यमित्र शुंग ने महात्मा बुद्ध की शिक्षाओं को समाप्त करने की प्रतिज्ञा की। वह पाटलिपुत्र स्थित कुकुटाराम के महाविहार को नष्ट करने के लिए गया, परंतु एक गर्जन सुनकर डर गया और वापस लौट आया। उसके बाद चतुरंगिणी सेना के साथ मार्ग में स्तूपों को नष्ट करता हुआ, विहारों को जलाता हुआ तथा भिक्षुओं को मारता हुआ पुष्यमित्र शाकल पहुंचा। शाकल में उसने घोषणा की कि जो मुझे एक भिक्षु का सिर लाकर देगा उसे मैं सौ दिनार दूंगा। क्षेमेंद्र नाथ ने अवदान कल्पलता में पुष्यमित्र का चित्रण बौद्ध धर्म के संहारक के रूप में किया है। ठीक है, तो इस इन बातों से पता चलता है कि वह बौद्ध धर्म का कट्टरपंथी था और वह बौद्ध धर्म को नष्ट करना चाहता था। तो इस वीडियो में हमने पुष्यमित्र शुंग की उपलब्धियों के बारे में जानकारी प्राप्त की। हमारा वीडियो अंत तक देखने के लिए आपका बहुत बहुत धन्यवाद।